Mesh, Vrish, Mithun और kark rashi के दर्शकों पाँच दिन सबसे लक्की रहेंगे और 48 घंटे की बात और है, फिर शुरू होगा खेला। 10 से 16 January saptahik rashifal में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। नमस्कार, मैं हूं Manvender Rawat. मित्रों, यह जो सप्ताह है ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा और इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि इसमें पाँच दिन ऐसे हैं जिसमें चंद्रमा की स्थिति बहुत बलवान रहेगी और साथ में बुध ग्रह इसी दौरान वक्री भी होंगे। चंद्र राहु का ग्रहण दोष भी बनेगा क्योंकि एक दूसरे के नज़दीक भी रहेंगे, तो एक दिन विशेष रूप से ये प्रभाव देखने को मिलेगा। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से ग्रह गति हमारे जीवन को प्रभावित करेगी, क्या है ग्रहों का गोचर, ये मैं आपको जानकारी दूंगा। उससे पहले आपसे आग्रह करूंगा, यदि आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर लें, बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि तुरंत और जल्दी आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके। और वार्षिक राशिफल 2022 का बनवाने के लिए भी आप हमें संपर्क कर सकते हैं। आइए दोस्तों, सबसे पहले चर्चा को प्रारंभ करते हैं और शुरुआत करते हैं mesh rashi से। जितने भी मेष के दर्शक अभी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आप सभी जानते हैं कि आपकी राशि के स्वामी मंगल ग्रह हैं और मंगल इस समय अष्टम भाव में केतु के साथ में गोचर कर रहे हैं और यह गोचर 16 तारीख तक रहेगा। 16 तारीख के बाद नो डाउट आपकी राशि के स्वामी मंगल की स्थिति काफ़ी मजबूत हो जाएगी, बलवान होगी, परंतु saptahik rashifal किस रूप में व्यतीत होगा ये मैं आपको जानकारी दे देता हूँ। आपके लिए पहले जो तीन दिन रहेंगे वो विशेष रूप से अच्छे हैं। इन तीन दिनों में आपके सुखों में वृद्धि, और यदि इन पहले तीन दिनों में आप कोई विशेष कार्य करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, समय आपके लिए उचित दिखाई पड़ता है। इसके बाद यानी कि लगभग ये मान के चलिए तेरह तारीख से दस ग्यारह बारह तो अच्छा है, तेरह तारीख एक दिन आपको थोड़ा ध्यान रखने की आवश्यकता रहेगी क्योंकि चंद्र राहु का पूर्ण रूप से एक ग्रहण दोष आपकी राशि में बनेगा, वो भी परिवार के घर में। तो ऐसी स्थिति में परिवारजनों के साथ में मन मुटाव होंगे, आय सीमित होगी और विशेष रूप से आपकी वाणी पर दोष लगेगा। आपको कोई नए कार्य की नींव दिनांक तेरह तारीख को नहीं रखनी चाहिए। इसके बाद चौदह, पंद्रह और जो सोलह तारीख रहेगी यह आपके लिए काफ़ी फलीभूत होगी और इसमें भी विशेष रूप से आखिरी का दिन सोलह तारीख का यानी कि संडे का, इस टाइम में स्वग्रही चंद्रमा आपके मन पर गोचर करेंगे, सुख साधनों के घर पर गोचर करेंगे तो अच्छा रहेगा। तो एक तरीके से देखा जाए तो जितने भी Mesh rashi के दर्शक अभी हमें सुन रहे हैं, आपकी ग्रह स्थिति के अनुसार आपका ये वीक अच्छा ही व्यतीत होगा। और इनफैक्ट जैसे ही चौदह तारीख को बुध ग्रह का वक्र चाल में प्रवेश करना आपके कर्म की गति को मजबूत करने वाला रहेगा, ये मैं आपसे कहना चाहूँगा। जो भी कार्य होंगे उनमें आपको सफलता मिलेगी, शीघ्र सफलता मिलेगी और अच्छी सफलता मिलेगी। दोस्तों, इसके अलावा आपको आपके पिता का सहयोग इस पूरे सप्ताह प्राप्त होता रहेगा। एजुकेशन के दृष्टिकोण से ये पूरा वीक आपके लिए काफ़ी अच्छा है और साथ ही भाग्य के अनुरूप भी आपके कार्य बनेंगे इस वीक में, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपको अपना अच्छा खासा सहयोग प्रदान कर रहे हैं। दाम्पत्य जीवन और लव लाइफ दोनों ही अच्छी रहेगी, क्योंकि लव के स्वामी सूर्य और दाम्पत्य जीवन के स्वामी शुक्र दोनों इकट्ठे बैठे हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको आपके व्यापारिक पार्टनर से निश्चित तौर पर लाभ प्राप्त होगा, ये मैं कहना चाहूँगा। दोस्तों, अब बात करते हैं आपसे नेक्स्ट राशि की, और राशि का नाम रहेगा मिथुन। जितने भी मिथुन के दर्शक अब मुझे सुन रहे हैं, आप ध्यान से सुनिए। आपकी जो गोचरीय स्थिति रहेगी उसके अकॉर्डिंग आपकी राशि के स्वामी बुध ग्रह अष्टम भाव में है और तेरह तारीख को वक्री भी होंगे, तो आपको विशेष रूप से स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए इस वीक में, और या विशेष बोलें तो चौदह तारीख से चौदह, पंद्रह और सोलह तारीख, ये तीन दिन तक, क्योंकि ये फिर तीन गुना ज़्यादा स्वास्थ्य पर नेगेटिव प्रभाव डालेंगे। यदि हम बात करें शुरुआत की तो नो डाउट पहले तीन दिन आपके लिए काफ़ी अच्छी रहेंगे, और इसमें से भी मंगल और सोम का जो दिन है, ये दो दिन का, ये बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। आपके धन की जो जिम्मेदारी है वो चंद्र ग्रह के पास है और वो लाभ के घर में बैठ करके आपको उच्च कोटि का लाभ प्रदान करेंगे, और विशेष रूप से उन लोगों को जो चंद्रमा से जुड़े हुए कार्य करते हैं। अब चंद्रमा के जो कार्य होते हैं वो हैं केमिकल्स के, श्वेत वस्त्र के, दूध के, दही के, चावल के, चांदी के, कपास के, जल सिंचाई विभाग, ऐसी सब चीज़ों का, वाटर प्लांट, इन चीज़ों के कारक हैं चंद्रमा। तो आपको ऐसे कार्यों में विशेष रूप से लाभ प्राप्त होगा। पहले दो दिन काफ़ी अच्छे हैं। इसके बाद बुधवार को और बृहस्पतिवार को जो ग्रह स्थिति आपकी रहेगी उसमें खर्चों में वृद्धि और इमोशनल भावुक होकर के आपको कोई डिसीजन नहीं करना चाहिए, अन्यथा आपको भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। एंड then मैं आपसे बात करना चाहूँगा फ्राइडे, सैटरडे और संडे, यह जो तीन दिन रहेंगे आपके लिए उन्नतिवर्धक रहेंगे। इसमें आपको उच्च कोटि का मान सम्मान भी प्राप्त होगा। इन आखिरी दिनों में आपको परिवार का इन चार दिनों में सुख भी प्राप्त होगा, परिवार में कोई मतभेद भी दूर होगा और आपको कोई अकस्मात धन लाभ के योग भी बनेंगे और उच्च कोटि के लोगों के साथ में आपके संपर्क भी बनेंगे। एक प्रकार से कहा जा सकता है कि ये वीक आपके लिए पूरे पाँच दिन बहुत ही बेहतरीन है, सिर्फ दो दिन बुध और बृहस्पति, ये बुध और बृहस्पतिवार, यहाँ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा विशेष रूप से। दोस्तों इसके अलावा मंगल केतु रोग के घर में है तो स्वास्थ्य पीड़ादायक परिस्थितियाँ आपके लिए रहेंगी। आज जो लोग जिनको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम रहती है, रक्त संबंधी विकार रहते हैं, उनको ध्यान रखना है। और पेट से संबंधित परेशानी रहेगी, त्वचा संबंधित रोग आपको दुखी करेंगे, तो इन चीज़ों का भी ध्यान रखते हुए कार्य करना है। बात करें एजुकेशन की तो विद्यार्थियों के लिए अच्छा रहेगा, सकारात्मक रहेगा और सुख साधनों से संबंधित चीज़ें इस वीक में आपको नहीं खरीदनी चाहिए। इसके अलावा भाग्य की यदि बात करें तो भाग्य आपको सहयोग करेगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट राशि और वह रहेगी वृषभ। जितने भी वृषभ के दर्शक मुझे सुन रहे हैं, आपका जो ग्रह गोचर रहेगा उसके अकॉर्डिंग आपकी राशि के स्वामी शुक्र ग्रह बनते हैं और वो रोग के घर में रहेंगे इस पूरे वीक। तो एक प्रकार से स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपको ध्यान रखना चाहिए। बात करें यदि धन की और बच्चों के सुख की, तो संतान की जिम्मेदारी, नीति की, विद्या सुख की, मंत्रणा शक्ति की, कार्य की सिद्धि की, इच्छा शक्ति की, अकस्मात धन की, लेखन की, शेयर बाजार की, ये सब जिम्मेदारियां बुध के पास हैं और बुध इस पूरे वीक आपके लिए बहुत फेवरेबल है। तो इन सभी दृष्टिकोणों से आपका समय अच्छा है, जो बातें मैंने अभी आपसे बोली। इसके अलावा यदि हम इसको कैटेगराइज करें तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आपको पहला, दूसरा और तीसरा दिन सावधानी से निकालना चाहिए, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी और मान सम्मान के दृष्टिकोण से भी। फिर बाद के जो चार दिन रहेंगे वो आपके लिए काफ़ी बेहतरीन है और इसमें से भी यदि कोई विशेष धन का लेन देन करना है तो आप शुक्रवार को और शनिवार को कर सकते हैं, ये मैं आपसे कहूँगा। आपके प्रथम भाव में राहु बैठे हैं, सप्तम में मंगल केतु बैठे हैं, तो इस प्रकार से एक मंगल का मंगलिक दोष भी बना हुआ है। तो दोस्तों ये है तमाम ग्रहों की स्थिति जो यहाँ पर वृषभ राशि की मुझे नज़र आ रही है। तो थोड़ा अपना ध्यान रखिए, केयरफुली काम करें। गुरुदेव की पंचम दृष्टि आपके धन की तरफ मुड़ी हुई है, तो इसलिए यहाँ पर गुरु तो वो पैसा देंगे, इसमें कोई दोराय नहीं है। अब बात करते हैं दाम्पत्य जीवन, वो डिस्टर्ब है, उसको लेकर के तो सावधानी बरतनी पड़ेगी। अब बात करूंगा कर्क राशि की। जितने भी कर्क के जातक मुझे भी सुन रहे हैं, आपका जो ग्रह गोचर रहेगा उसके अकॉर्डिंग आपके लिए ये वीक की शुरुआत के दो दिन बहुत अच्छे हैं और आखिरी के दो दिन आपके लिए बहुत अच्छे हैं और बीच के तीन दिन फिर एवरेज रहेंगे। इसलिए जो भी कार्य करना हो या तो पहले दो दिन में करें या आखिरी के दो दिन में करें। इसके अलावा आपके लिए बुध ग्रह की वक्र चाल दिनांक चौदह तारीख शाम पाँच बजे से ठीक रहेगी, एवरेज में अच्छी रहेगी। और साथ ही ये वीक स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से अच्छा नहीं है। जिन लोगों को हार्ट, हृदय, पेट, हड्डियों से संबंधित विकार चल रहा है उनको सावधानी अवश्य बरतनी चाहिए। और इसके अलावा विद्यार्थी जितने भी टेक्निकल एजुकेशन में हैं उनके लिए बहुत अच्छा है, सेना पुलिस में कार्यरत हैं उनके लिए बहुत अच्छा है, डॉक्टरों में भी विशेष रूप से जो सर्जन हैं उनके लिए अच्छा है, और जो लोग केमिकल्स का काम करते हैं उनके लिए पहले दो दिन काफ़ी अच्छे हैं। बात करें यदि प्रॉपर्टी से संबंधित लेन देन, तो ये ज़रूर बोलूँगा कि प्रॉपर्टी के लेन देन पहले दो दिन में करना उचित रहेगा या आखिरी के दो दिन में, बाकी बीच के जो तीन दिन हैं इनमें ना करें। इसके अलावा दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा रहेगा और भाग्य में जैसा मैंने बताया कि एक उतार चढ़ाव तो दिखाई दे ही रहा है, कुछ समय अच्छा है कुछ ख़राब है। तो दोस्तों ये है आपकी ग्रह स्थिति। यदि आप भी Kundli बनवाना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, पूजा पाठ या रत्न लेना चाहते हैं, इसके अलावा हमारा नया फेसबुक पेज है वैदिक एस्ट्रो 24, जिसका बीच बीच में आप देखेंगे नम डिस्प्ले भी हो रहा है, तो इसको आप ज़रूर फॉलो करें। इसका लिंक भी हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। हमारे यूट्यूब चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें और वार्षिक राशिफल 2022 का आप हमें बनवाने के लिए संपर्क कर सकते हैं। अभी आपसे इजाज़त चाहता हूँ, एक बार पुनः आगामी कार्यक्रम में आपके बीच में हाजिर होऊंगा। अभी इजाज़त दीजिए, नमस्कार, धन्यवाद।
आप सभी के लिए खुशखबरी, वर्ष 2022 का हस्तलिखित वार्षिक वर्षफल बनवाएं, जिसमें आपको जनवरी से दिसंबर।